मुश्कार दोस्तों वेलकम टु संभाओ एजुकेशन दिस्जारियन सुकला दोस्तों आज की क्लास में हम जीके का प्रेक्टिस सेट सॉल्व करेंगे इस में सभी टॉप पे कुश्चन होंगे इंपॉर्टन कुश्चन होंगे वो चैसे कुश्चन है जो तब प्रिदेश प्रिश के लिए आंसर करिएगा मताये इसका राजिक जो सीमा यह राजस्तान शेट सेन ही मिलती इधाये किस राज का पॉर्डर राजस्तान से शेट फिया हàiना या'm ये आपांसन से Scorecard कि सभी को गुड मौर्निंग पता यसका राइट आंसर क्या होगा अभी इसका अंसर करिएगा आपको बताना है निम्न मैसिक किसराज किसीमा राजस्थान से नहीं मिलती है आपसिंद को पढ़ लीजिए उसके बाद यांसर करिएगा बेरी गुड दोस्तों पता यसका अजिसका राड़ सेनुबर इस होगा महराश्ट के करैक्ट हो गृ नास वर अपे तरोểmetically एक दोंगा ताह रहे होगा महराश्वा तुब ही तो जो माराश का जो बौर्डर है यहीं मिलता आप तरह टान तरह बारत या दिए जिसनए तीनों राज़ों का बौर्डर राज़स्टान से मिलता है तो कुशन नमबर 55 आफसा नमबर एक अरेक्ट आंसर होगा बैरीकृूर दोस्तों एक अरेक्ट आंसर होगा आपका छेतल की द्रेश्टी से भारत का सबसे बड़ा राज राजस्तान है, राजस्तान की राजधानी जैपुर है, जैपुर को भारत में पिंक सिटी के नाम से जाना जाता है, यह आप लोग याद रखिएगा, कालवेलिया, घूमर, पनियारी, यह सभी राजस्तान के फोक डांस हैं, और राजस्तान का जो वाडर है, य पाकिस्तान देश से मिलता है, सभी लोग यह सका आंसर याद रखिएगा, इस परकार सभी कुछन पूछा जाता है, कि जो राजस्तान है, इसका वाडर किस देश के साथ मिलता है, तो आप लोग याद रखिएगा, पाकिस्तान देश के साथ मिलता है, परतमान में राजस्त एक राइट ऐंसर है चलिए आँगे बढ़ते हैं MICHां कि कुछिन नमर दो के लिए पताईए स्री लंका का राष्टी खेल क्या है सभी लोग इस का ऑन्सर करिएगा पताईए अच्छिन नम्र के देज्च जाता है प्रारची नम क्या है। स्री unrest बारच इन नाम क्या है स्री लंका का राष्टी खेल किया है भारत और जो स्री लंका है इसका भी जलसंदी है वसे पाक श्टेट के नाम से जाना जाता है यह भी आप तोग तो याद रुखिएगा। स्री लंका का नेशनल स्पोर्ट। बॉली बॉल है। और यह आपका राइगार आंसर होगा। जिसने कुशन अमजा का ओफ़ कर राइड और यह उनका सही उत्थर है। आमजार आपका राइड रुगा। सभी को गूड मॉनिंग इसका राइट अंसर आपसे नमबर ए होगा जिसना भी लाइट सेजन को लाइट नी किया लाइक कीजिए शर कीजिएगा चैनल पर नई है चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा वाल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि सभी नोटिफिकेसन आप तक पहुंच सकें डेली सुबह आट बजे आपकी क्लास होती है तो डेली सभी लोग लाइट सेजन को जोईन कीजिए सभी को गूड मॉनिंग चलिए सुरू करते हैं आज की क्लास इसका अंसर करिएगा पताएगे कुशन नमर 3 का करेक्टर आंसर क्या होगा सभी लोग जल्दी से इसका अंसर करिए पताएगे इसका राइट आंसर क्या होगा पताएगे केरल की नाव दोड किस्ते वार की विसेज़ता है सभी लोग जल्दी सा अंसर करिएगा इसका राट आंसर क्या होगा जो केरल की नाज दौर है जिसे वार की विसेष्था आप इसके वार क्यर्या राइज करिए थि पता है कि या इंसर अख दोस्ता इसका राइज़ा ओगा उडाम होगा फॉट दोस्तों इस परकार से भी कुशन पूचा जाता है सभी लोग ध्यान से सुनियेगा पन шाieran मुखयता किस राज से समंदेथ है पूछा वगा कुशन है कि आफ लोग याद रखेगा के ल कि के रेल से समंदेत है जिसमें भी कुश्ज्यूनमंबर ती दिया इनका सिय। तरएं सि करेक्ट Анसर होगा अपका गूड मॉनिंग अब इसका अनसर करिये गर कुश्ज्यूनमर पोर के लिए पतायिस का राइज अनसर क्या होगा सबी लोग इसका अंसर करिए कुश्चन अंबर 4 के लिए पताइए इसका राइट अंसर क्या होगा वनस पतीग ही निर्माड में कौन सी गैस प्रेयुक्त होती है पताइए इसका राइट अंसर क्या होगा यह इसका राइट अंसर क्या होगा वनस पतीग ही निर्माड में हडोजन गयस प्रियुक्त होती है सी करेक्ट अंसर होगा आपका जिसने भी कुशन नमबर anyway का हाफसर नमबर सी दिया है उनका ऒेज़ा उत्तर है हाफसर नमबर सी आपकर आइट अंसर होगा very good, sea करेक्ट अंसर है आपका बहुत अच्छे इस बार आप सभी ना correct answer दिया है very good दोस्तों इसका answer करिएगा question number five के लिए answer करिए पताईए इसका right answer क्या होगा पताईए इसमेंसे कौन सही हुग्म सही है आपको सही हुग्म का चुनना है पताईए इसका right answer क्या होगा जंबल नर्मिदा एक तरफ आपको साइग नदी दी गई है और दूसरी तरफ मुख नदी दी गई है पताईए इसमेंसे कौन सही हुग्म सही है जंबल नर्मिदा सौन यमना मानस प्रमपत पताईए इसका right answer क्या होगा सभी लोग 40 answer करिएगा पताईए इसमेंसे कौन सही है पताईए इसका correct answer क्या होगा बेर गुड दोस्ता हूं अब देखिए इसका right answer option number A होगा cable 3 जास option number A correct answer होगा cable 3 सही है क्योंकि दोस्ता हम जो मानस है ये प्रमपत की साइग नदी है तो A correct answer होगा cable 3 सही है किसकी साइग नदी है ये वमना की साइग नदी चंबल है आप लोग याद रखेगा son ये किसकी साइग नदी है گंगा की साइग नदी son है इनके बारे में भी आप लोग याद रखेगा important है परीक्छा के लिए जिसने में question number 5 बा, solution number A दिया उनका सही उत्तार है तो आप लोग याद रखिएगा चंबल नमना की साइग ने दी है सौन गंगा की साइग ने दी है मानस ब्रंपत की साइग ने दी है बहुत अच्छे चलिए आंगे बढ़ते हैं इसका अनसर करिए कुश्यन О्बर सिक्स के लिए कि असका राइठ आंसर क्या होगा पताई है भारती पफसु चिछिस्सा विक्यान अनसनान संस्तान कहा इस्ते है मत्हिए बरेली मत्रा करनाल पटना क्योपन साइग पताई है स्फिर रहाएठ अनसर क्या होगा सबी जल्दी से अंसर करिएगा बताई इसका करेक्ट आंसर क्या होगा इसका राइट आंसर आपसर नमबर A होगा बरेली यह बारती पसूच इसापका राएट अनसर आप लूगे आप्र आपकर रहाइट की आपकराइट आपकराइट आपकर। बताईए भारती समनान में धार में सुतंता के अतकार का उद्देश क्या है? सभी लोग जली सांसर करिए कुश्चन नमबर सेवन के लिए पताईए इसका राइट आंसर क्या होगा? बताईए इसका राइट आंसर क्या होगा? बेरी गुड दोस्ता, गुड सभी लोग जली सा राइक्ट आंसर होगा। भारती समंदान में धारवमें की सतंता की हतकार का अद्देश है। Should?" को बिनाए रखना भी करेक्ट लोगा आपका लाइक है यह सांप्सर नममर भी आपकर राइट अंसर है जिसने भी कुश्चिञ नमर से मिकाशन नमर भी रहा है उनका सही उत रह साहिए बहुत अच्छे गोड चलिए आंगे बढ़ते हैं इसका अंसर करिए इसका राइट अंसर क्या होगा बताएए 50 रुपए की नोट पर किसके हस्ताक्चर होते हैं सभी लोग इसका अंसर करिएगा बताएए 50 रुपए की नोट पर सुरी हस्ताक्चर होते हैं बताएए इसका राइट अंसर क्या लोग जली सांसर करिएगा बताइए इसका राइटांसर क्या होगा जो 50 रुपए का नोट होता है इस पर किसके अस्ताक्षर होते हैं इसका राइटांसर आपसर नंबर ही होगा आरभी आई गवर्नर जास आपसर नंबर याफ का राइटांसर है जो याद रखिएगा जो गागरा ताती मंडवी राभी इसका राइट अंसर क्या होगा सभी लोग बताईएगा निम्न मेंसे कौन सी नदी उत्ता प्रदेश में बहती है सभी लोग इसका अंसर करिए पताईए इसका राइट अंसर क्या होगा बेरी गुड दोस्ता हूं गुड इसका राइट अंसर आपसर नमबर यह होगा घागरा य rap alt answer, आप लोग याद रखिएगा जो घागरा नदी है, यो तप डेश में बेहती है, आप ले आप कर alt answer होगा कुछ्छ नमब नान गया जिसने भी आप लूप लिए उत्ता रहे, एक और आख रुगा आपका इसे आप लोग याद रखेगा मांड भी correct answer नहीं होगा जो मांड भी नदी है इसके किनारे आप लोग याद रखेगा गुवा की रादधानी पढ़जी बसी है सभी लोग याद रखेगा इसलिए option number याप कर right answer होगा एक correct answer होगा आपका गागरा नदी उत्तक देश में बहती है जिसने भी question number 9 का आपसर number यादिया उनका सही उत्तर है आपसर number याप कर right answer होगा very good दोस्तों चलिए आँगे बढ़ते हैं यह सभी top के question important question है इसी प्रिकार के question UP police की परिक्षा हम पूछे जाएंगे gk के, सब लोग द्यान से देखिएगा class, इस पैसल आपकी प्रिक्षा के लियए class है, चलिए आँगे बढ़ते हैं इसका answer करिए question number 10 के लिए बताईए इसका right answer क्या होगा सब लोग इसका answer करिएगा बताईए इसका right answer क्या होगा चलिए इसका answer करिएगा बताइए समनान का कौन सा आटकल रूल अप लौ का विस्तरे तो लेक करता है बताइए इसका राइट अंसर क्या होगा सभी लोग इसका अंसर करिएगा बताइए इसका राइट अंसर क्या होगा ये पॉल्टी समन्दित कुश्यन है अच्छा कुश्यन है सबी लोग जल्दी सांसर करिए कुशन नमर 10 के लिए बताइए इसका राइट अंसर क्या होगा भारती सम्दान का कौन सा आर्टकल रूल आप लौ का बिस्तरे को लेक करता है बहर गुट दोस्तों बहुत अच्छे देखिए इसका राइट अंसर आपसर नमर भी होगा आर्टकल 14 जैस आपसर नमर भी आपका राइट अंसर होगा तो आप लोग याद रुखेगा भारती सम्दान में जो आपकल 14 है ये रूल आप लौ का विश्तरे कुलेक करता है भी करेक्ट अंसर होगा आपका जिसमें भी कुश्चन नमर टेन का आपसर नमर भी लिया है उनका सही उत्तर है भी करेक्ट अंसर होगा आपका भी करेक्ट अंसर है बेरी गुड एक रेक्ट अंसर इसका नहीं होगा इसका राइट अंसर आपसर नमर भी होगा और उच्छेद 14, सही उत्तर है, बहर को दोस्त हूं, चलिए आगे बढ़ते हैं इसका अंसर करिए का कुश्चन अंबर क्या रख लिए, बताइए इसका राइट अंसर क्या होगा ये दिवस से सम्मने कुश्चन है, बताइए इसका राइट अंसर क्या होगा पताइए बिस से दूर संचार दिबस का मनाया जाता है सभी लोग जल्दी सांसर करिएगा पताइए बिस से दूर संचार दिबस का मनाया जाता है इसका राइट अंसर क्या होगा 20 अपरेल 17 माई 29 सितंबर या फिर 9 दिसंबर सभी लोग इसका अंसर करिएगा पताइए जिस से दूर संचार दिवस का मनाया जाता है ये भी important question है पताइए इसका right answer क्या होगा very good दोस्ता हूं good इसका right answer option number भी होगा 17 मही को yes option number भी आपका right answer है आप लोग याद रखेगा 17 मही को प्रतिवर्स जिस से दूर संचार दिवस मनाया जाता है बी correct answer होगा आपका जिसने भी question number 11 का option number भी दिया उनका सही उतर है भी correct answer होगा आपका इससे आप लोग याद रखेगा important question है दिवस से सम्माने question पर इक्ष्छा में पूछ लिए जाते हैं तो 17 मही को प्रतिवर्स बिस से दूर संचार दिवस मनाया जाता है आँगे बढ़ते ह डेली इसके लिए आप practice कीजिएगा इसका राइट answer आपसर नमबर भी होगा चलिए आँगे बढ़ते हैं किसका answer करिए है कुश्य नमबर भारत लिए पताईये है क्या होगा जो графis सम्माने question है अच्छा question है पताईये नहिम्न मैंसे किस नदी का अधगम भारत से बाहर होता है의 पताईये सकर answer क्या जदी सांसर कर से पताईये है क्या इसकर answer क्या होगा चलिए सभी लोग answer कर यह question number वारक लिए पता हिए इसका right answer क्या होगा बैल गुड़ दोस्ता अ गुड मौनिंग इसका answer करिएगा पता की vahrak correct answer क्या होगा इसका राइट अंसर आपसो नमझे यह होगा ब्रम्पृत . यह उपसर नमझे आपकर राइट अंसे हおाथिए है इसका उद्गं पटबस से उता है तो आपसर नमझेए आपकर राइट अंसर होगा वारत क्यादोग्ट टेस weiterhin को देहंग में ब्रम्पृत निधी को जमना की ना राइट आंसर होगा बाकिया आपको याद रखिए गंगा यमना निर्मिदा इन सभी का उद्गम भारत में होता है कुश्चन नम्बर 12 का उसका नम्मर एक रेक्ट आंसर होगा सभी ने इस पर करेक्ट आंसर दिया है बहुत अच्छे इस पार आप सभी के राइट आंसर हैं एक रेक्ट आंसर होगा आपका बेरी गुड़ दोस्ता चलिए आंगे बढ़ते हैं बुद मॉनिंग इसका आंसर करिएगा कुश्चन नम्बर 13 के लिए बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा बताइए राज सभा का सदस बनने के लिए किसी भी व्यक्ति की नियुनतम क्या होगा बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा और सब्सक्राइब राइट नियुक्त कर दोग याद रखेगा याद रखेगा राज सभा का सदस्पनने के लिए किसी भी व्यक्ति की नियुंत्यमाईू तीस पर्स होनी चाहिए अब कुष्चन आपसे एक और पूछा जा सकता है आप से पुछ सकते हैं कि लोग सवा का सदस भनने के लिए किसी भी बेक्ति की नियूंतम आयू कितनी होनी चाहिए तो आप लोग याद रखेगा लोग सवा का सदस भननने के लिए क्ना द कुरूंटम आयू होने के 75 बर्स 25 बर्स 25 बर्स गुड़ मॉनिंग यस सभी important question कुछेंड往on important liegt कुष्ज ciert पूछे जाते हैं राध सबाह भारत में राश्ट्ली महला देबस मनाए जाता है किसकी याद मनाए जाता है यह आपको पदाना है तлись पहली बात लाद्व याद रखेंगा कि कुश्चंट पूछा जाता है कि भारत में राश्टी मेहला दिबस का मनाए जाता है important question है 13 फरवरी को 13 फरवरी को भारत में राश्टी मेहला दिबस मनाए जाता है सबी लोग इसे याद रखेगा important question है और अगर आप सब कूछा जाए अंतर राश्टी मेला दिबस कम मनाय जाता है तो आप लोग याद रखेगा आठ मार्स को अंतर राश्टी मेला दिबस मनाय जाता है ये दोनों अलग-अलग कुशन है दोनों के बारे हम सभी लोग याद रखेगा अभी आपको बताना है जो राश्टी महला दिवस है 13 फरवरी को किसकी याद में मनाया जाता है बताए इसका राइट अंसर क्या होगा बेरी गुड दोस्ता गुड सभी लोग जल्दी सांसर करिएगा इसका राइट अंसर आप्सर अंबर्सी होगा सरुनी नाडू याथ अंबर्सी आपका राइट अंसर आप लोग याद रखेगा सरुनी नाडू की जैनती पर प्रत्री बस 13 फरवरी को भारत में राश्टी महला दिवस मनाया जाता है इसका राइट अंसर होगा आपका अब सभी लोग ज्यान से सुनिएगा सरुनी नाडू ये भारती राश्टी कांग्रेस की पहली भारती महला अदिक्स थी इन्हों निस सो पच्चिस में 1925 में भारती राश्टी कांग्रेस का कानपुरम अद्वेसन हुआ था उसकी अद्यक्ष्टा की थी आप लोग याद रखेगा इसी के साथ थी अप लोग याद रखेगा आंगे चल कर ये भारत की पहली महला राश्टाली भी बनी थी किस राश्टी बनी थी उत्ताप प्रदेस की बनी थी ये इंपॉर्टन कुशन है तो परिच्छा में जरूर पूछे जाते हैं इनके बारे में आप लोग याद रखिएगा जैसे भी कुशन नमर 14 का आपसे नमर सी रियान का सही उत्तर है तो याद रखिए चलिए इसका अंसर करिएगा फूटीन के लिए पताइये इसका राइच अंसर क्या होगा पताइये तांसर क्या होगा उसराज की सरकार दिया जाता है या जै उसका है या गाल कि ने बैरी गुड दोस्तों इसका राटांसर आपका राटांसर आपका राटांसर है बैरी गुड बहुत अच्छे चलिए आंगे बढ़ते हैं बारी गुड दोस्तों बैरी गुड चलिए आंगे बढ़ते हैं इसका राटांसर क्या होगा इतियास समंदित कुष्चन है बताईए इसका राटांसर क्या होगा अच्छा कुष्चन है बताईए दोस्तों किसके दरबार में सिजदा और प्याबोस की फिर्थास रूम हुई थी बताईए इसका का अंसर करिए आप लोग इस्टडी पर फोकस कीजिए स्काराइट आंसर क्या होगा जालिये क्कुश्चिन अमबर 16 क्रेक्ट आंसर क्या होगा अच्छा कुश्चन इतियास समंगे थैं तो नियुक्त आप राइट आंसर क्या होगा बेरिकुड दोस्तम देखिए इस पिरता सुनु हुई थी डी करेक्ट आंसर होगा आपका सभी ने इस पर करेक्ट आंसर दिया बहुत अच्छे इस पर आप सभी ने राइट आंसर दिये हैं डी करेक्ट आंसर होगा आपका अब देखिएगा परिक्षा में कुश्चन पूछा जाता है सबी लोग ध्यान से सुनिएगा परिक्षा में इस प्रकार से कुश्चन पूछा जाता है कि फार्सी तेवार नारोज का प्रवर्तन किसने किया था इंपॉर्टन कुश्चन है कई बार परिक्षा हम पूछा हुआ कुश्चन है कि फार्सी तेवार नारोज का प्रवर्तन किया था सब्ही लोग इसे भी याद रखिएगा इंपॉर्टन कुश्चन है परिक्षा में पूछ लिया जाता है जिसने भी कुश्चन अमबर सोला का अफसर नमबर टी दिया उनका सही उत्तर है टी करेक्ट अंसर होगा अबist का लिए गुश्चन करिये इस का राइट अंसर क्या होगा इसका अंसर करिये बताइए इसका राइट डाइट अंसर क्या होगा बडर गुश तोस्चनुचन हाट अब लोग याद रुखिए गाँ भारत का एक मात ऐसा राजज्जानागा लेंड जिसकी ऑफिसियल लेंग्वेज अंग्रेजी है अब आप लोग बताईए गाँ जल्दी से नागा लेंड की राधदानी क्या है सबी लोग इसका अंसर करिये कमेंट में पताईए नागा लें रिंकू अभी वैरी गोड बिक्रम आरेस रानी इसू सालू संतोस सुकला उदय सभी करेक्ट आंसर है वैरी गोड नवल बहुत अच्छे आप सभी ने करेक्ट आंसर दिया है तो आप लोग याद रखिएगा जो नागा लेंड है इसकी राधदानी कोईमा है सभी लोग इस कुश्चन नमर 18 के लिए पताईयस का राइट आंसर क्या होगा सभी लोग इसका अंसर करिएगा पताईयस का राइट आंसर क्या होगा इसका राइट आंसर क्या होगा इसका राइट आंसर क्या होगा साहित अकादमी की स्थापना का वही थी सभी लोग जल्दी इस आंसर कर पूछा हुगा वैसे यह वाला जो कुछ्छन है यूपी एसाई की परिक्षां पूछा हुगा कुछन है पताइए इसका राइट अंसर क्या होगा रेकिंश के ओगा रहोगा रहा है लेहां कि आपना राइट रूप जोग याद रिखेगा 1954 में साथ तक आदमी की स्थाफना हुई थी आप्सिन अमबर A आपका राइट आंसर होगा जिसने भी आप्सिन अमबर A रिया उनका सही उत्तर है पताइए इसका राइट आंसर आप्सिन अमबर A होगा सभी लोग इसे याद रखेगा चलिए अभी इसका राइट आंसर करिएगा कुशन अमबर नांटीन के लिए बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा टेन टू पाकिस्तान पुस्तक किसने लिखी है बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा टेन टू पाकिस्तान पुस्तक के लिखा कौन है सबी लोग इसका answer करिएगा पताईए इसका right answer क्या होगा अगर कोई question आपको नहीं आता है उसे आप लोग note down कर सकते हो और जो extra fact आपको बताई जाते हैं उसे भी आप लोग ध्यान से सुनिएगा परिक्षा में उसे भी question पूछे जाते हैं इसका right answer option number भी होगा खुस्पंथ सिंग यास आपसर नमर भी आपका right answer आप लोग याद रखिएगा ट्रेन टूपा के स्टान पुस्ट तक खुस्पंथ सिंग ने जिखी है भी correct answer होगा आपका 19 का option number भी correct answer है very good दोस्तों आँगे बढ़ते हैं इसका right answer करिएगा question number 20 के लिए पता हिए इसका right answer क्या होगा सब ही लोग इसका answer करिएगा एक मात धातू जो द्रव अबस्ताम पाई जाती है उसका नाम क्या है पता हिए इसका right answer क्या होगा यूपी प्लिस की परेक्षा हम पूछा हुँआ क्षचन है तो अजात शेकी परीक्ष्यम पूछा गया था, बिलकुल इसी प्रकार से, पताहिए इसका राइट अंसर क्या होगा, एक माध धातू जो दिरभ अवस्थाम पाई जाती है, उसका नाम क्या है, पारा सोना चांदी ऐलियूमिनियँ, पताहिए इसका राइट अंसर क्या होगा डेली सुबह आठ बजे आपकी गिलास होती है डेली सबी लोग लाइट सेशन को जोइन कीजिएगा इसका राइट अंसर आप्शन अंसर आप लोग याद रखेगा मरकरी एक माद धातू है जो द्रब अबस्ताम पाई जाती है आप राइट अंसर होगा सब ही ने correct answer दिया very good, बहुत अच्छे इसका right answer option number A होगा आँगे बढ़ते हैं इसका answer करिएगा question number 21 के लिए बताएगे इसका right answer क्या होगा सब ही लोग इसका answer करिएगा बताएगे कोपेन हेगन किस देश की राधदानी है चलिए इसका answer करिए इसका right answer क्या होगा कोपेन हेगन किस देश की राधदानी है यह आप से पूछा गया है इसका right answer क्या होगा डनमार, कॉष्टेलिया, नीदडलेंड, मलेसिया पताएगे इसका right answer क्या होगा तैक्छे सका right answer option number A होगा जब ही ने इसपार correct answer दिया Very good, बहुत अच्छे, इस पार, आप सभी के राइटर अंसर है। अभी इसका अंसर करिए का। बताहिए इसका राइटर क्या होगा। मारें अबाइए व्हूमी किसका निस्ल कॉफार है सब्ही लोग इस का अंसर कर आ浏क हूं कि अजूड़ होगा में यहान सब्हử भी लोग जल्दी सब्हूर करिए बने इसकर आर्ड आसर क्या हुगा यजू क्राइब कर अधा नमबर ॰ व mouvement प्रकृति राइट आंसर आप तो याद रखिए भूमी प्रकृति का निस्वर को उपार है तो भी करेक्ट आंसर होगा आपका भी करेक्ट आंसर होगा आपका सभी ने करेक्ट आंसर दिया बेरी गोड बहुत अच्छे इसका राइट आंसर आपस नमबर भी होगा अभी इसका अंसर करि पताई इसका राइट अंसर क्या होगा जै जवान जै किसान का नारा किसने दिया था सभी लोग पताईएगा जै जवान जै किसान का नारा किसने दिया था चौधरी चरट सिंग जबालाल नहरू लाल बाद दुस्तास्त्री इंद्रा गांडी इसका राइट अंसर क्या होगा यह इंपॉर्टेंट कुश्चन है कई परिक्षा हम पूछा होगा कुश्चन है तो आपके लिए अग्जाम में पूछा जा सकता है इसका राइट अंबर्सी होगा लाल बात दो सास्त्री यह आपकर राइट अंबर्सी होगा लाल बात दो सास रखेगा लाल बाद दो सास्तरी थे एक कुश्चन और पूछा जाता है 1965 में 1965 में जब भारत का यह दुगा था उस समय भारत के प्रधान मंतरी कौन थे इंपार्टन कुश्चन या परिक्षा में पूछा ही जाता है आप लोग याद रखेगा उस समय भारत के जो प्राइम मिनिश्टर थे लाल बाद दो सास्तरी थे यह भी आप लोग याद रखेगा चलिए इसका अंसर करिएगा कुश्चन अमबर 24 के लिए बता इसका रखेया इसका रायट अंसर क्या होगार कि सभी लोग जल्दी स्वांसर कुछ ये लिएए इसका राइट ऑंसर क्या होगा दोस्तों भॉल करेक्ट आंसर होगा आपका इसका प्रकीडन अधिक्तम नहीं होता है कम होता है भी करेक्ट आंसर होगा आपका सी करेक्ट आंसर नहीं होगा इससे आप लोग याद रखेगा इंपॉर्टेंट कुश्चन है भी करेक्ट आंसर होगा आपका इसका प्रकीडन कम होता है चलिए आंगे बढ़ते हैं इसका अंसर करिएगा कुश्चन नमर 25 के लिए पताइए इसका राइट अंसर क्या होगा पताइए पर्थ कहां का नगर है ये कहां पर है सभी लोग जल्दी सांसर करिएगा पताइए पर्थ कहां पर है चलिए इसका अंसर करिएगा पताइए इसका राइ होगा ऑस्टेलिया यास आपका राइट आंसर आपको याद रखेगा पर ऑस्टेलिया का सहर है ठीक रेक्ट आंसर होगा आपका ऑस्टेलिया की रादधानी आपको याद रखेगा कैनवरा है परिक्षाम पूछ लेते हैं ऑस्टेलिया की रादधानी तो आपको याद यह कुश्चन को चेंड परिक्षम पूछ लिए जाते हैं जिसने भी कुश्चन हमबर 25 का आफसर नमबर ठीडिया उनका सयूत्ता है डी करेक्ट आंसर होगा आपका अभी सकांसर करिएगा कुश्चन हमबर 26 के लिए पताईए इसका राइट आंसर क्या होगा बताईए इनमे सबीों किस कांसर करिएगा निमेंसर कौन सबड़ बाडताए जब्ता यह कौन से क्यों सबार्ट अच्छे जिसना आपको तडिया करेक्ट आंसर है आपको याद रखियेगा उत्ताप ग्रत्स के साथ बाडर्ब हराँड answer होगा आपका सभी ने correct answer दिया very good बहुत अच्छे इस पार आप सभी right answer है 26 जिसने भी option number area उनका सेयुत तर है एक correct answer होगा आपका very good दोस्तों इसका answer करिएगा 27 के लिए बताइए इसका right answer क्या होगा 15 साथ होगा 15 में अमरिश सरकी सतापना किस ने की थी सभी लोग जल्दी सांसर करिएगा पताइए सका राइट आंसर क्या होगा जल्दी सांसर करिए पताइए 1577 में अमरिस सर की स्थापना किस ने की थी पताइए सका राइट आंसर क्या होगा देखिए पहली बात आप लोग याद रखेगा जो अमरिस सर है इसकी स्थापना कब ह सब्सक्राइब कर ओ ! कुण पूर्मनिंग सभी को देहिए सब्सकर नमबर भी होगा गुरू रांदास me correct answer होगा ? या चावज नमबर भी हूपकर है digital है आप लोग यहाद रखिएगा ऐगा रूप आप दावर्ड के नाम से जाना जाता है यह इंपर्टन कुश्चन है सभी लोग जल्दी सांसर करिएगा पताइए किसे रूप आप दावर्ड के नाम से जाना जाता है यह इंपर्टन कुश्चन है सभी लोग जल्दी सांसर करिएगा पताइए किसे रूप आप दावर्ड के नाम से जानते हैं तिब्बत का पतार दच्छड वारत का पतार राजस्तान का पतार अमेरिका का पतार सबी लोग जल्दी सांसर करिएगा बताईए रूप आप दवर्ड की नाम से किसे जाना जाता है इसका राइट अंसर आपसे नंबर ए होगा तिबबत का पठार जैसे रूप आप दवर्ड की नाम से जानते हैं आपसे नंबर ए आपका राइट अंसर होगा जिसने भी कुश् कुष्च点 है अच्छा कुष्च चांश का सरवाद इक शक्री वालामुखी है पताएloe कौन सा है सभी लोग सिक्री एक का मुखी करेंगा सबसे आपसेसे लब सर्हों संसाह को और सबसे कि हुआ है कि दो तो ध्यामा कोटड कोई नहीं हैं इस अब करह थोब्सशन बहुत अच्छे, बहुत दोस्ता हूं, इसका राइट अंसर, आपसर नमबर A होगा, किलाईू, यह आपसर नमबर A होगा, यह आपसर नमबर A होगा, यह आपसर नमबर A होगा, इसे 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 आपस मेड़ी खेडा बाण किस नदी नदी के ऊपर बनायानद कम आपका अपनका बनाया व्यासा बगै इस का यरी जान हैं पूछ सकते हैं आप से के च्शी में *** भी याद रखेगा मेड़ी खेडाबान सिंदे नदी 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 website होगा आपका अब पूछ सकते हैं आपसे कि याद रखेगा यह मद्ध्ध प्तित्स में है और यह सिंद नदी परिस्थ है टेर्फ है यह जह जोन homem होगा इस्देश है और यह कि लीज़ करृक्षी कर्या अंसर है ए पप्षैप्टी फ़िए जोग reglaam pulled के लिए G बहुत इच्छे ईंसर गुड की इसका इंसर ऑप्से नमबर ोग है बीकरेक्ट नमबर की ब्याओं से मिरोकि कशी नमबर गोड़ अब इसका अंसर करिएगा कुश्चा नमर 32 के लिए पता हिए इसका राइट अंसर क्या होगा जिमबावे की राधधानी क्या है सबी लोग इसका अंसर करिए गान पताई यह जिमबावे की रादधानी क्या है इसका अंसर करिए नियॉयोर्क लुसा का हरारे उटावा पताई इसका राइट अंसर क्या होगा बहुत अच्छे पताएए इसका राईटएंशर क्या होगा? इसका राईट है आइसका नमबर सिगा होगा? इसका राईटांसर ओप स्की होगा? जिम्बावे की राददानी हरा रहे है Very good, see correct answer होगा आपका अभी इस का answer करिएगा पताईए कुश्चन No. 33 का correct answer क्या होगा पताईए इसका correct answer क्या होगा अब देखे कुश्चन इस पर कार है युम्थांग गार्टी किस राज में स्थेत है पताईए इसका correct answer क्या होगा इसका right answer है जिसने भी option number 3 रिया उनका सही उत्तर है तो आप लोग याद रखेगा यह हम थाँगे गार्टी सिक्क्य में स्थेत है स्थे correct answer होगा आपका कुश्चन No. 33 का option No. 34 के लिए पताईए इसका right answer क्या होगा इसका right answer क्या होगा रैप्रिज रेटर में कौन सा गैस तरफ का प्योग किया जाता है पताईए इसका right answer क्या होगा यह अच्छा कुश्चन है बताईए इसका right answer क्या होगा बताईए रैप्रिज रेटर में कौन सा गैस तरफ का प्योग किया जाता है अमोनिया, कारवन डायोकसाइड, क्लॉरीन, हैडोजन इसका राइट अंसर क्या होगा, सभी लोग पताईएगा तेखिए इसका राइट अंसर, औपोलिए रइट रखेगा राप्रिज रेटर में अमोनिया गया तरप का प्योंग किया जाता है आपसर नमबर याप कराइट आंसर है 34 का जिसमें भी आपसर नमबर एडिया उनका सही उत्तर है जास आपसर नमबर याप कराइट आंसर होगा 35 के लिए आंसर करिएगा बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा भारत के समदान का न आफसर नमबर A होगा भारत के महान या इबादी से अट और नी जैनलर से संबन देजा आफसर नमबर A आफसर रहाएं अचर है उनका सहीधर रहाएं आफसर नमबर A होगा इसे आप लोग याद रुखेगा चलिए आंगे बढ़ते हैं हभी इसकांत से करिएगा question number 36 के लिए answer करिए बताइए इसका right answer क्या होगा बताइए आरवट को अंत्रिक्ष में कब भेजा गया था बताइए इसका right answer क्या होगा अब देखिए अगर अब से पूचा जाए भारत का पिर्था मुपग्रे कौन सा है तो आप लोग याद रखेगा आरवट है बताइए से अंत्रिक्ष का बेजा गया था सबी लोग इसका answer करिएगा बताइए इसका right answer क्या होगा बहुत अच्छे है इसका right answer option number A होगा 1100 अपरेल 1975 में 1100 अपरेल 1975 में आरवट को अंत्रिक्ष में बेजा गया था option number A आपका right answer होगा 36 का जिसने भी option number A रियान का सही उत्तर है option number A आपका right answer होगा सभी को good morning चरिया अंगला कुश्चन आपके सामने है question number 37 के लिए answer करिएगा बताइए इसका right answer क्या होगा सभी लोग इसका answer करिए बताइए प्रधान वंतरी गरीब कर्यार योजना कब सुनू की गई थी important question है सभी इसका answer करिएगा बताइए जो प्रधान वंतरी गरीब कर्यार योजना है इसे कब सुनू किया गया था 2010 में 2008 में 2014 या फिर 2016 में भारत की रियासतों के एक ही करढ़ में इसने नहड़ाई भूंका निभाई थी बताएए इसका राई आनसर क्या होगा सभी लोग जल्दी सांसर करिए बताएए इसका राई आनसर क्या होगा वुड मॉनिंग सभी को इसका राइट अंसर अपसर अमबर सी होगा सर्दार वल्लब भाई पटेल ने इसलिए अपसर अमबर सी आपका राइट अंसर होगा इसलिए सर्दार वल्लब भाई पटेल को भारती बिस्मार के रूप में भी जाना जाता है आप लोग याद रखेगा परिक्षाम पूछ लेते हैं भारती बिस्मार के रूप में किसे जाना जाता है सब ही लोग याद रखेगा सरदार बल्लब भाई पटेल ने इन्हों ने उन्ने सो अटाइस में बारदाली सत्या ग्रह का नेतरत किया था और ये भारत के पहले ग्रह मेंतरी थे इसके साथ ये भारत के पहले उपड़ान मेंतरी भी थे यह भी आप लोग याद रखेगा चलिए यहांगे बढ़ते हैं इसका अंसर करिये कुश्चन नबर 39 के लिए इसका राइट अंसर क्या होगा अब देखिये कुश्चन इस पर का रहे हैं गैस एजन्सियों दोहारा स्लेंडरों में परकर दी जाने वाली कुकिंग गैस है द्रब, गैस, ठोस या फिर एक घोल, पता ही इसका राइट आंसर क्या होगा, सभी लोग जल्दी सांसर करिएगा, पता ही इसका राइट आंसर क्या होगा, लेकिए इसका राइट आंसर आपका, यह आपका राइट आंसर होगा, जो कुकिंग गैस होती है, यह सिलिंडरों में दुरब्ट के रूप में होती है, एक रेक्ट अंसर होगा आपका, जिसने भी कुश्चन नमबर 39 का आपसन नमबर एरिया उनका सही उत्तर है, इसे आप लोग याद रखेगा, यह इंपॉर्टन कुश्चन है, चलिए आंगे बढ़ते हैं, अभी इसका अंसर करिए कुश्च पता ही, इसका राइट अंसर क्या होगा, जिसने चेंजिंग इंडिया नमक पुस्तक लिखी है, इसका राइट अंसर आपसन नमबर एरिया उनका सही उत्तर है, इसे आप लोग याद रखेगा, अंगला कुश्चन आपके सामने है, कुश्चन नमबर 41 के लिए आंसर करिए पता ही, इसका राइट अंसर क्या होगा, ये भी इंपॉर्टन कुश्चन है, सभी लोग अंसर करिए, आप देखे कुश्चन इस अपकार है, सही उक्तराष्ट रख्चा परसद के, इस थाइस सदस से देशों की संख्या कितनी है, सभी लोग जल्दी इस अंसर करिए आप सबी लोग इसे याद रखेगा अगर आप से पूछा जाए परीच्छा में अगर आप से पूछा जाए से राश सुरक्षा परसट के इस्थाई सदस्त देशों की संख्या कितनी हैं तो आप लोग याद रखेगा पांच हैं कौन-कौन से रसिया चाइना फ्रांस वेटें और USA इनके बारे में आप लोग याद रखेगा अपना देश भारत इसका 27 सदस नहीं है यह भी आप लोग याद रखेगा चलिए आंगे बढ़ते हैं यह वे कुशन पूछ सकते हैं आपसे कि भारत इसका 27 सदस देश है या नहीं तो आप लोग याद रखेगा भारत इसका 27 किताब को किसने लिखा है सभी लोग जल्दी सांसर करिए गांच इसका राइटकर कुछ नंबर याठ रखो कि याद रखेगा सि आदस ने इन्डाफर इंडियंस किताब को लिखा रखा तो आपसर नमबर याप का राइट अंसर है जिसने भी कुश्चन नमबर 42 का आपसर नमबर याप का राइट अंसर होगा अभी इसका अंसर करिए आप 43 लिए पता हिए इसका राइट अंसर क्या होगा पता हिए सुप्रीम कोड के पहले मुख नायदीज कौन थे इंपार्टन जिसका राइट अंसर आफसे नमबर डी होगा एची जे कर निया याज है आपका याद रुखेगा सुप्रीम कोड के पहले मुखन आदीस टीक पर्रेक्ट आंसर होगा अब पूछ सकते हैं आपसे बर्तमान में सुप्रीम कोड के मुखन आदीस कोन है तो आपते लोग याद जिसने भी कुश्या नमबर 43 का आपसन नमबर D लिया उनका सही उत्तर है आपसन नमबर D आपका राइट अंसर होगा इसका अंसर करिएगा कुश्या नमबर 44 के लिए पताइए इसका राइट अंसर क्या होगा जैनिटिक कोट की खोच किसने की थी सबी लोग जल्दी सांसर करिएगा बताईए इसका राइट आंसर क्या होगा जैनिटिक कोट की खोज किस ने की थी आपसंस आपको दिये गए है तो आपसंस को पढ़ लीजिए उसके बार यांसर करिएगा बताईए इसका राइट आंसर क्या होगा बहुत अच्छे बताईए इसका राइट अंसर क्या होगा देखिए इसका राइट अंसर आपका राइट आंसर है आप लोग याद रखेगा हर गोविन खुराना यह एक इंडियन साइंटिस्ट थे और इनों ने जैनिटिक कोड की खोज की थी आपका राइट अंसर होगा जिसने भी कुश्चन अंबर 44 का आपसर नंबर एडिया उनका सही उत्तर है याद आपसर नंबर यह आपका राइट अंसर होगा बैरी गुड दोस्तों इसका अंसर करिए कुश्चन अंबर 45 के लिए पताहिए इसका राइट अंसर क्या होगा पताहिए राहनी की वाब यह कहां पर इस्तित है सभी लोग इसका अंसर करिए पताहिए राहनी की वाब कहां पर इस्तित है मद्देश पंजाब गुजराद उत्देश पताहिए इसक करेक्ट आंसर क्या होगा इसका राइट अंसर ऑफसर नंबर सी ऊपसिघा तरह का रिख्षाइब आपकरफ्ष्च अंसर होगा सिख्ञज रूँज छोगा याद रुटकु है इसे आफ्ट रह्ट कुषिंट है चलिए आंगे बढ़ते हैं हभी का रिख रिख्षिंट के है तरफ मोंन वे उतरा खंड के मक्ष मंतरी कौन है रिफ रहाए इसकार को राएट हर ङदमान वे से सब्तुछ स्च्च के मुक्ष मंतरी आपको बताना है और इच्छा में कुश्यन पूछा जाता है तो आप लोग याद रखिएगा नौ नवंबर 2000 में उत्राखंड का गठन हुआ था उत्ता प्रदेश से अलग हो कर उताई इसका राइटांसर क्या होगा बर्तमान में उत्राखंड के आपको मुख मंत्री बताने हैं वहुत अच्छे बारी कुछ दोस्त जिसका राइटांसर आफ्टनमडी होगा पुसकर सिंग धामी यास आ आपसंस के बारे में याद रखेगा आपसंसर नमबर डियाप का राइटांसर होगा पुसकर सिंग धामी या बर्तमान में उत्राखंड के मुख मंत्री हैं आप लोग याद रखेगा चलिए आंगे बढ़ते हैं बेरी गुट दोस्तों इसका अंसर करिएगा कुशन नमबर होगा को इससका रेक्ट अंसर को मिना नाया जाता है इसका रहरट उनन्ज मनाये जाता है तो इसे आप आप चूप याद रखेगा अ यनगे बढ़ते ह। इसका अन्सर करिए कुश्चन अम्बर 58 के लिए बताइए इसका राइट ऐंसर क्या होगा अंग महाँ जंपत की रादधानी क्या थी comprend Creator किसेंगा बताइड को सबी लोगस बताइए का राइट अंसर क्या होगा अगर कोई कुश्चन आपको नहीं आता है तो इसे आप लोग note down कर सकते हो पताई इसका right answer क्या होगा options को पढ़िएगा उसके बाद या answer करिए इसका right answer option number D होगा चंपा, D correct answer होगा आपका आपका right answer आप लोग याद रखेगा अंग महाँ जनपत की राधधानी चंपा थी तो D correct answer होगा आपका जिसने भी question number 48 का option number D ली आनका सही उत्तर है option number D आपका right answer होगा इसका answer करिएगा 49 के लिए answer करिए पताई इसका answer दिवस का मनाए जाता है सभी लोग जल्दी सा answer करिएगा पताई इसका answer दिवस का मनाए जाता है वहुँद अच्छे बेर good दोस्त, इसका राइट आंसअर, option number V होगा, 4 February को, यास히 option number V, आपका right answer, आप लोगयाद रखेगा, 4 February को प्रति वर्स, option number A को देखेगा, 2 February को, question पूचा जाता है, अ는지राश्टी, आद्र भूमी दिबस का मुनाया जाता है, वेट लेंड है आप लोग याद रखेगा ये दो फरवरी को मनाए जाता है ये दौन अपॉर्टन कुश्चन है दौनों के बारे में याद रखेगा 65 कुश्चन होंगे आज की ग्लास में चलिए आंगे बढ़ते हैं अभी इसका अंसर करिएगा कुश्चन अंबर 50 के लिए बताईए सका राइट आंसर क्या होगा सभी लोग इसका अंसर करिए का बताईए सी के नाडव कप किस कैल से समभन देथ है बैड मिंटन, फृटबॉल, किर्किट, टेबल, टैनिस बताईए सका राइट आंसर क्या होगा सभी लोग जल्ly सांथ से धार क्या होगा सी के नाडू क्प की स्केल से संभंध़ी है इसका रायच अबसे नबर सी धार किर्केट य comedy है Яुद रुक या जो MG के रिखेगा Yang इसका है वे इसका ह Sa след क्रिए कुश्चन ऊंबर 351 के लिए बताइए सका रायच अनशर क्या होगा जमसेद पुर किस नदी किनारे बसा है पताईए इसका राइट आंसर क्या होगा जमसेद पुर है ये किस नदी किनारे बसा है पताईए इसका राइट आंसर क्या होगा पताईए जमसेद पुर किस नदी किनारे बसा है सबी होग इसका कर्यक्त आंसर बताईएगाक इसका राइट आंसर, आपका राइट था आंसर आप व्याद रिक्ठाइगा होगा, यह जारकृरद का सेडिय के लिए गांजा से, इसका राइट आंसर करिएगा गांचा क्या होगाSt松 का स्मझेद है, सबी लोग जल्दी सांसर करिएगा पताईए जो फिर फिरो सब्ड है यह मुक्षा कि स्केल से सम्मन देता है बॉली बॉल बॉसकेट बॉल पैट मिंटन किर्केट पताईए इसका राइट आंसर क्या होगा पताईए इसका राइट आंसर क्या होगा फिर फिर फिरो सब्ड कि स सजय उत्तर है भी करेक्ट आंसर है आपका वेखर दोस्ता हुए इसका अंसर करिएगा कोश्चन नमबर 53 लिए पता हिए सका राइट आंसर क्या होगा सॉने का लेह टेंड नेम क्या होता है उसके राइट आइट अंसर क्या होगा बुड मारिंग सभी तो तो इसका राइड आंसर क्या होगा इसका राइड आंसर और भी होगा ऑर स्सक्राइड को यद्र रखेंट किया जाता है यह व sırब memor patents सक्षा का Last name होता है stood for copper को Oh स्रीॆ का Last name होता है लोग का Last name होता क्या क्वेडिये आरन को एफ इस रप्रिजेन किया जाता है चारेer प्संस के बारे में याद रखेगा चारों से परिच्छा में इसे कुउचे पूछे गए हैं आपे भी पूछे जा सकते हैं सभी लोग इसे याद रखेगा अब इसका अंसर करिए कुश्चा नंबर 54 के लिए इसका राइट अंसर क्या होगा अ कि पर अपिसर अंसर आपकर अप्तर नंबर सी होगा समबर्ती सूची का या शाफिसर नंबर सी आपकर आट कि यह स है कि इत्व पूर सी करेक्त अंसर है क्लास होगी क्लास होगी आप यह सोप्टर नमबर होगा क्लास होगी क्लास कश्चा चुष्ड तरीब्वर की Свाइट के लिए है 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 तो आपक्षाइब बियापर आपका रไहांपन रखेगा जो इसमें मौलिव कर्दक्ऑों होगा ने भी खरेंड रेंट क्यों होगा ऊपका नक्न एक नहीं कुष्छन नमबर तो हो मिलोए भी के फिक्ट रखेंगा और Siyaan. चलिए कि रहेंट सिक्सक्स के लिए पता है सीचर संसा है कि बताहिए इसका राय इंसर क्या होगा जो एक्रिद भी आई है ये किस तेस्थ की डूप्तिचर संस्थायों पताइए इसका राय इंसर क्या होगा जली संसर करिएगा चाइना पाकिस्तान लोग जल्दी से कर यह पताइए सब्सक्राइए स्केल से अंसर क्या हुगा इसका रायच्पसर होगा। कि इस का राय डानसर क्या होगा, सभी लोग जल्D सांसर करिएगा, रेखेए इस का राय डानसर, Option number C होगा सिक्केम, यस बस्टर डाय डारा कराlles आप पर यद्द्र करियेगा बताये जो कजरी हैं यह कहां का लोग की निरति है करनाड का राजिस्तान आंज़ देस उत्तव पृद्देश बताये का राइट अंसर क्या होगा जली सांसर करिएगा कोश्चनमिर 59 के लिए इसका राइट अंसर आप अन्बर डी होगा उत्तव पृद्देश का अब डुल कि इसका अंजर करिये मैं आशा। आफिछ नंबर आपकर राइड अंसर होगा यह करेक्ट आंसर होगा इससे आप लोग याद रुखिए गार धिरोड अहीड कुछ तक विल गेट ने लिखी आफिछ नंबर याफ राइड अंसर होगा विल गेट यह अमेरिका के एक बिजनिस्मेहन है चलिए आंगे बढ़ते ह हैं अभी सिकार कुछ precision number sixty one के लिए मताइए सका राइटाण्सर क्या होगा बताइए विड़्द विवाव कैसी रात की रही ज़ लोग जल्दी सा अंसर करिए मताइए विड़्द विवाव कैसी राइजिए एव सकांसर करिएगा लब λέओन्य सका option number यहाप का right answer होगा ऐसे आप लोग याद रखेगा चलिए आंगे बढ़ते हैं इसका answer करिएगा question number 62 के लिए बताइए इसका right answer क्या होगा वागी रती और अलग नंदा का संगम कहा इस्तित हैं सभी लोग जल्दी सा answer करिएगा बताइए भागी रती और अलग नंदा का संगम कहा इस्तित है रफद प्रियाग घरिदवार देव प्रियाग प्रियाग राज यह option से आपके बताइए इसका right answer क्या होगा इसका right answer होगा option number C देव प्रियाग में यह option number C आपका right answer आप याद रखेगा देव प्रियाग में इस्तित है भागी रती और अलग नंदा का संगम इसका right answer होगा आपका यह देव प्रियाग कहां पर है यह उत्तरा कंज में यह भी आप जोग याद रखेगा जिसने भी कुश्चन अमबर 62 का option number C दिया उनका सही उत्तर है C correct answer होगा आपका इसे आप जोग याद रखेगा करिये भाट C correct answer होगा अब इसका as सब्सक्रा करिये 64 के लिए भाट से क्दिया होगा जोग इसका бан करिये पताइए पारादी पोर्ट कहा इस्तेद है यह बंदर कहा है प्रसिद बंदर कहा है पताइए किस राज में इस्तेद है प्रेश्ट पंगॉल आन्परदेश तमिल नाडू या फिर ओडिसा इसका राइट अंबर 3 होगा ओड्सा में यास आपकर राइट अंसर आप लोग याद रखेगा पारादी पोर्ट ओड्ट इस तरए टी करेक्ट अंसर होगा आपका जिसने भी कुश्ट नंबर 64 का आप्सिट नंबर D दिया उनका सहीउत देरे यास आपकर आइट अंसर होगा बहुत अच्छे है, इसका राइटांसर आप्सान अम्जर होगा, इसका अंसर करिएगा, कुश्चिन नम्जर 65 के लिए अंसर करिए, बताइए इसका राइटांसर क्या होगा द Prague आये हर सिवर्दन किससे ँर गये थे वाये पताए वहिए हर सिवर्दन किससे एर गये थे रवधिन ये वद्ढäreर इन्हां उन्हों अपनी रात दानी था सब्सक्राइब करेक्ट रखेगा नर्मिदा नधीक किनारे यह उद्दुगा था आपका राइट अंसर होगा इसने भी कुश्चन नमबर 65 का आपसे नमबर बी रिया उनका सहीधतर है बी करेक्ट आंसर है आपका बेरी गुड बहुत अच्छे सभी ने इस पार राइट अंसर दिया बेरी गुड बहुत अच्छे इस पार आप सभी के राइट अंसर है गुड तो डेली सुबह आट बजे आपकी यह वाली क्लास होती है सभी लोग डेली लाइप सेशन को जॉइन कीजिएगा चलिए रोस्ताज की क्लास में ने प्रैक्टिस सेट सॉल्प किया जी के खा जिसमें आपके 65 कुश्चन थे आई होप आप सभी को यह कुश्चन समझ आये होंगे तो क्लास को लाइक कीजिए सेर कीजिए चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्क्राइब कीजिएगा वाल आइक कीजिएगा गुड चलिए पसंद आई लाइक कीजिए सेर कीजिएगा चैनल पर नहीं है चैनल को सब्क्राइब कीजिए वाल आइकन को प्रेस कीजिएगा ताकि सब ही नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके चलिए थैंक्यू गाइस थैंक्यू पर वाचिंग गाट ब्रे गजड टो可能 जो कीजिए शोट suf लाइकन कीजिए ब्रेस.